नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Yoga Education India में। मैं आज आपको बताने वाली हूँ योग सूत्र के बारे में और महिॅष पतंजलि हैं उनके जीवन परिचय के बारे में। आपने इनका नाम ज़रूर सुना होगा, लेकिन इनके जीवन के बारे में बहुत कम लोग ही जानते होंगे, वे मैं आपको आज बताऊंगी। विद्यार्थियों, जैसे कि हम भारतीय हैं, भारतीय संस्कृति ही योग प्रधान संस्कृति है और समय समय पर यहाँ पर योग की अनेक विधाएं हैं, अनेक पद्धतियाँ और अनेक शाखाएं प्रचलित रही हैं। विद्यार्थियों, इतना ही नहीं वरन जितने भी योग संबंधित ग्रंथ हैं वे भी समय समय पर साधक का मार्गदर्शन करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते रहते हैं। विद्यार्थियों, पतंजलि योग सूत्र इनमें प्रमुख है, योग में प्रमुख है। विद्यार्थियों, इस पतंजलि योग सूत्र के बारे आगे बढ़ने से पहले आइए हम आपको बताएं इनके जीवन परिचय के बारे में कुछ बताएं हम। इनकी और भी रचनाएं हैं, इनके नाम के बारे में आज आपको जानने को मिलेगा। आप अभी तक आप पतंजलि नाम से ही इनको जानते होंगे, और भी इनके नाम हैं और किस सत में इनका जन्म हुआ है ये भी जानिए। तो विद्यार्थियों, ये जो है पतंजलि नाम तो आप जानते हैं, लेकिन इनको फणिभृत और गोड़िका पुत्र के नाम से भी जाना जाता है पतंजलि को। और विद्यार्थियों और नाम है गोंद्रिय, गोंद्रिय नागनाथ, अहितपति, शेषराज, शेषही, चूड़ीकार और पदकार। तो विद्यार्थियों, इतने नाम हैं इनके से पतंजलि ऋषि के। और इनका जन्म स्थान है गोनारध। विद्यार्थियों, ये सब आप नोट कर लीजिए, नेट के सिलेबस में पूछा जा सकता है, तो आप जो है ताकि आप याद कर सकें इसको। और इनके गुरु हैं पाणिनि, पतंजलि के गुरु पाणिनि हैं। और विद्यार्थियों, ये माना जाता है कि ये शेषनाग के अवतार हैं। और इनका जो है संभवतः पुण्य पुष्यमित्र शुंग एक सौ पंचानवे या एक सौ बयालीस ईस्वी पूर्व इनका जन्मकाल माना जाता है। संभवतः एक लिखित प्रमाण नहीं है, लेकिन संभवतः जो है माना जाता है एक सौ पंचानवे से लेकर एक सौ बयालीस तक इसी बीच में ईस्वी पूर्व में। और इनके विद्यार्थियों और ग्रंथ हैं, विरचित ग्रंथ हैं। योग सूत्र तो आप जानते ही हैं, सामवेदीय निदान सूत्र, सामवेदीय निदान सूत्र और महाभाष्य।
तो ये सब आप नोट करते चलिए। तब आइए विद्यार्थियों, ये जो है आते हैं, हम डिस्कस करते हैं योग सूत्र के बारे में। इनकी महान रचना योग सूत्र है। ये रचना जो है बताया जाता है विद्यार्थियों, पहले जो है योग योग के बारे में सबको नॉलेज था, पता था, लेकिन एकदम बिखरा हुआ था। कोई कुछ कहता, कोई कुछ कहता। तो इन्हें पतंजलि ऋषि ने, इन्होंने क्या किया, इसको सूत्रों में बाँध दिया और कम वर्डों में बहुत ज़्यादा ज्ञान दे दिया। उन सूत्रों की संख्या है एक सौ पंचानबे, उसी का नाम पातंजलि योग सूत्र पड़ा। और ये पा पाँच हज़ार इस जो है पाँच हज़ार सालों पूर्व ये इनकी रचना मानी जाती है और सभी ने इस रचना को प्रसन्न, पसंद भी किया और स्वीकार किया गया इनकी रचना को। कोई यानी कोई भी इनकार नहीं कर पाया। इनकी रचना में विद्यार्थियों चार पाद हैं। नंबर एक समाधि पाद, दूसरा साधन पाद, तीसरा विभूति पाद और चौथा है कैवल्य पाद। तो विद्यार्थियों अभी नाम जानिए इनके बारे, इन समाधि पादी में धीरे धीरे आपको अगले वीडियो में बताते जाएँगे हम। और इसमें आप जानिएगा योग के स्वरूप में बारे में बताएँगे। और इनकी मेन इम्पॉर्टेंट परिभाषा है योगोचित वृत्त निरोधा। ये मान के चलिए कि इनकी जो है इनका पूरा सूत्र योग सूत्र योगोचित वृत्त निरोधा पर ही एक प्रकार से माना गया है। इन वृत्तियों का निरोध ही इन्होंने योग में वृत्तियों का निरोध ही बताया गया है। और ये योगचित वृत्त निरोधा आया पहले ही पाद में, समाधि पाद में, और दूसरे श्लोक में ही सबसे पहले ही इन्होंने लिखा कि मतलब कहा अपने चित्त वृत्तियों का निरोध करो, तब योग में परिणित हो पाओगे। विद्यार्थियों, पातंजलि योग सूत्र महर्षि पतंजलि द्वारा प्रणीत तो है, एक ऐसा ग्रंथ है जो व्यवस्थित, वैज्ञानिक एवं लोकप्रिय है। योग संबंधी अनेक महत्वपूर्ण सूत्रों को एक धागे में पिरो कर उसे माला का रूप देकर महर्षि पतंजलि ने एक सुंदर आकार तो दिया ही है, साथ ही कम शब्दों में अधिकाधिक बात रखने का अथवा गागर में सागर भरने का महत्वपूर्ण कार्य भी किया, जो मैंने अभी आपको बताया वही फिर डिफाइन किया गया है। इससे साधना के मार्ग में जाने वाले व्यक्ति अपनी क्षमता, अपनी योग्यता और अपनी निष्ठा के आधार पर योग की उच्च स्थितियों को प्राप्त कर सकते हैं, योग में बहुत आगे बढ़ सकते हैं। पातंजलि योग सूत्र जो चार पाद हैं उनके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए आप। समाधि पाद के अंतर्गत समाधि से संबंधित आवश्यक जानकारी है, समाधि से संबंधित आवश्यक जानकारी है।
तो विद्यार्थियों, साधन पाद में समाधि हेतु तो विभिन्न साधन हैं और विभूति पाद में अनेक सिद्धियों की चर्चा है इसमें। और कैवल्य पाद में कैवल्य के पाद के स्वरूप की चर्चा है। विद्यार्थियों, ये चारों पाद एक दूसरे के पूरक हैं, मतलब अलग कोई नहीं है, बस एक दूसरे के पूरक है, अलग नहीं करके रखा जा सकता है। योग शब्द जितना छोटा है, इसकी साधना उतनी ही जटिल भी है। जो इस इस मार्ग में चलता है उसे कई तरह के अंतरायों का भी सामना करना पड़, पड़ता है। अंतरायों मतलब अंतर मन के कठिनाइयों को। तो यहाँ पर विद्यार्थियों, अंतरायों के बारे में संक्षेप में आप जान लीजिए कि ये नौ प्रकार के हैं अंतराय। ये जो योग में विघ्न हैं नौ प्रकार के हैं। नंबर <clears throat> व्याधि, अस्त्यान, संशय, प्रमाद, आलस्य, अविरति, भ्रांति दर्शन, अवरक्त भूमिकत्व, अनुवस्थित्व। तो ये विद्यार्थियों हुए <clears throat> अंतराय के के विघ्न हुए। इनको भी दूर करना बहुत आवश्यक है। इसको हम विस्तार से बताएँगे आगे। जो इन अंतरायों को पार कर लेता है वह निश्चित ही अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेता है। विद्यार्थियों, आए जानते हैं योग के स्वरूप के बारे में क्या कहा, थोड़ा बता दें आपको, बताते चलें। वैसे भी मैंने पहले बता रखा, लेकिन थोड़ा जान लीजिए आप। योग शब्द युज धातु से बना है, जिसका सामान्य अर्थ है जोड़ना। विद्वानों ने इसे अनेक अर्थों में व्याख्यात किया है। विद्वानों ने तो अनेकों अर्थ बताए हैं, लेकिन पतंजलि ने इसे चित्तवृत्ति निरोधा के रूप में स्वीकार किया है। पतंजलि योग के यदि सारे सूत्रों का निचोड़ निकाला जाए तो तीन सूत्रों में पूरा सार निकल जाता है। योग चित्त वृत्त निरोधा, जो मैंने अभी आपको बताया, उसके लिए अभ्यास और वैराग्य आवश्यक है। इसको इसमें आने आने के लिए अभ्यास और वैराग्य की आवश्यकता है। उसके बाद दृष्टा अपने स्वरूप में अव्यवस्थित हो जाता है। जब अभ्यास और वैराग्य जान जाता है तो दृष्टा अपने स्वरूप में अवस्थित हो जाता है। इन तीन सूत्रों के आगे पीछे योग समेत अनेक महत्वपूर्ण जानकारियाँ सूत्रों में बद्ध हैं, सूत्रों में है। सबसे पहले योग को, उसके स्वरूप को विस्तार से समझना आवश्यक है। सबसे पहले समझ लीजिए विद्यार्थियों, और जो ये परिभाषा है उसके बारे में भी बेहतर समझ लीजिए, तब आगे हम बढ़ते हैं। आपको उसकी परिभाषा योग के स्वरूप के योग के सूत्र द्वारा ही उसकी परिभाषा द्वारा सरलता से समझा जा सकता है। तो आइए विद्यार्थियों जानते हैं योग की परिभाषा जो पतंजलि ऋषि ने बताई है। योग चित्त वृत्ति निरोधा, यह चित्त वृत्तियों को रोकना ही योग है। सरल भाषा में समझिए, अर्थात चित्त की बहिर्मुखी वृत्तियाँ जो बाहर की तरफ, बाहरी तरफ भागती हैं, वृत्तियाँ जो विषय भोगों में लिप्त रहती हैं, उन्हें अपने विषयों में अंतर्मुखी करना, अंतर्मुखी अंदर की तरफ मोड़ना, अर्थात अपने कारण चित्त में लगाना ही योग है।
इस श्लोक में तीन बातें प्रमुख हैं, चित्त, वृत्त और निरोधा। इन तीनों को भी आप समझ लीजिए। सबसे पहले आप चित्त को समझिए। चित्त शब्द की व्युत्पत्ति चित्त धातु से मानी गई है, चित्त धातु से मानी गई है, जिसका अर्थ चेतन होने या सचेतन होने से माना गया है। चित्त का संबंध चेतना से है और चेतना का संबंध ज्ञान से है। अतः चित्त भी ज्ञान का माध्यम है। चित्त में चेतन, अवचेतन और अचेतन तीनों तल सम्मिलित होते हैं। चित्त में तीनों सम्मिलित होते हैं। ये हमारे दिमाग की स्थितियां हैं, मन की हैं, आत्मा की हैं। और अभी ये समझिए, चित्त एवं चित्त, चेतन, अवचेतन, अचेतन। चेतन, अवचेतन, अचेतन तीनों में है। चेतना के तीनों तलों की समग्र अभिव्यक्त को चित्त कहा गया है। संपूर्ण चित्त को कई अर्थों में स्वीकारा गया है। यहाँ पर इसका संबंध व्यष्ट चेतना अथवा जीव आत्मा से है। यहाँ पर यह बताया गया है कि मतलब आत्मा से, जीव आत्मा से, जिसमें प्राण हो। चित्त के तीन सोपान माने गए हैं, इंद्रिय चेतना, वस्तुनिष्ठ चेतना, आत्मनिष्ठ चेतना तथा शुद्ध चेतना। ये विद्यार्थियों वहाँ चित्त के बारे में, आइए वृत्त के बारे में जानिए। वृत्त शब्द वृत्त से बना है, जिसका संबंध न लंबाई से है, न चौड़ाई से है, वरन गोलाई से है। अर्थात वृत्त की आकृति गोल होती है। जिस प्रकार एक शांत तालाब में कंकड़ डालने से उसमें अनेक तरंगें अपना आकार लेती हैं। आपने कभी देखा हो, डाल के देखिए, कंकड़ मार के देखिए तो लहरें उठती हैं। उसी प्रकार और आगे बढ़ती जा रहती हैं तब तक जब तक कि अंतिम तट ना जाए। आप ट्राई करके देख लीजिएगा, अच्छे समझ में आ जाएगा। इसी प्रकार हमारे चित्त में भी वृत्तियां गोलाकार रूप से चलती रहती हैं। चित्त वृत्तियां विचार तरंगों के रूप में होती हैं। बहुत सारे विचार हमारे मन में बार बार आते रहते हैं, जो निरंतर अपना प्रभाव चित्त पर डालकर उसे चंचल बनाए रखती हैं। इसीलिए हमारा मन चंचल रहता है। व्यक्ति चाह कर भी उनसे उप नहीं निकल पाता है। जीवन भर ये वृत्तियाँ अनवरत रूप से चलायमान रहती हैं। इस अवस्था में चेतना कुछ भूमियों को प्राप्त नहीं किया जाता है। इसीलिए इसे चित्त वृत्ति वृत्तियों को इसीलिए रोकने के लिए कहा है महिॅष पतंजलि जी ने। और अब आइए, अब जानिए, अब आइए जानिए निरोध के बारे में। निरोध शब्द की व्युत्पत्ति रुध रुध धातु से मानी गई है। ये नोट कर लीजिए आप, जिसका अर्थ कुंठित करना, अवरोध करना या विरोध करना आदि है। भले ही विद्यार्थियों इन शब्दों का अर्थ भिन्न भिन्न हो, पर अभिप्राय एक ही है, मतलब एक ही निकलता है, भिन्न ये जो है अर्थ भले चाहे जितने निकाल लें। निरोध का सामान्य अर्थ है रोकना, जब तक वृत्तियाँ चंचल होंगी तब तक आत्म साक्षात्कार नहीं हो सकता है, आप अपने बारे में नहीं जान सकते हैं। समाधि की अवस्था को प्राप्त नहीं किया जा सकता है। मोक्ष की प्राप्ति, मोक्ष को प्राप्त नहीं किया जा सकता है। अतः निरोध आवश्यक है विद्यार्थियों। निरोध उन वृत्तियों का आवश्यक है। ध्यान देने, पहले सब, पहले ध्यान दीजिए विद्यार्थियों आप लोग। निरोध उन वृत्तियों का आवश्यक है जो योग से अयोग की ओर ले जाती हैं, योग से अयोग की ओर ले जाती हैं। योग मार्ग में जाने के लिए वृत्तियों को रोका नहीं जाता है, वरन उनकी दिशा को रूपांतरित किया जाता है, उनकी दिशा बदल, बदला जाता है, क्योंकि वृत्तियों से ही संपूर्ण कार्य हो सकते हैं। इसलिए शायद संपूर्ण वृत्ति निरोध की बात नहीं आती है। यदि ऐसा होता विद्यार्थियों तो फिर योग की प्रवृत्ति नहीं आती, योग की तरफ झुकाव ही नहीं होता, क्योंकि योग मार्ग में प्रवृत्त होने के लिए वृत्त अथवा विचार तरंगे आवश्यक है। अब विचार है, चाहे आप अच्छा सोचिए चाहे बुरा, अगर अच्छा सोचेंगे, योग की तरफ सोचेंगे तो योग की तरफ आगे बढ़ जाएंगे। अतः प्रारंभ में वृत्तियों के रूपांतरण से सदमार्ग, अच्छे मार्ग का अनुसरण करना होगा। फिर धीरे धीरे अभ्यास बढ़ते बढ़ते चेतना के उच्च भूमिकाओं को यानी ऊपर ऊपर के स्थानों की प्राप्त होगी। अतः अंततः विद्यार्थियों एक ऐसी अंतिम अवस्था आएगी जहाँ वृत्तियाँ छूट जाएंगी, धीरे धीरे वृत्तियाँ छूट जाएंगी और अवस्था योग की होगी। तो विद्यार्थियों इस प्रकार हमने जाना इन इन सबसे कि इस, इससे यह स्पष्ट होता है कि चित्त वृत्ति और निरोधा तीनों का स्वरूप भिन्न भिन्न है। भिन्नता हो, होने हो भिन्नता होते हुए भी इनका आपसी संबंध सब एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। चित्त है तो वृत्त भी है, उसके साथ जुड़ी हुई है, और जब वृत्त है तब निरोध की बात आती है। वृत्तियों का निरोध होने पर ही योग संभव है। तो हमने जाना योग सूत्र के बारे में, बेसिक नॉलेज है हमें प्राप्त हुई इसमें, इस वीडियो में। और <clears throat> योग योग की जो महत्वपूर्ण परिभाषा, योग चित्त वृत्ति निरोधक, इसको अच्छे से जो है हमने जाना। और विद्यार्थियों पतंजलि पतंजलि ऋषि के नाम, अन्य नाम और इनकी और रचनाएं और इनका थोड़ा सा जीवन परिचय के बारे में इस वीडियो में जाना। तो विद्यार्थियों आशा करते हैं कि आपको बेहतर जानकारी इस वीडियो के द्वारा ज़रूर प्राप्त होगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि जैसे हम ज्ञानवर्धक वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त हो सके बिना लेट हुए। और विद्यार्थियों अपने इष्ट मित्र को मित्रों को शेयर करना मत भूलिएगा ताकि आपके साथ साथ उनको भी ज्ञानवर्धक वीडियो प्राप्त होता रहे। धन्यवाद विद्यार्थियों।